ये लो, अपना टिफिन बॉक्स मत भूलो अनीता रुको अनीता, उस दिन मैंने देखा कि कुछ लड़के लापरवाही से गाड़ी चला रहे थे जिससे उनका अक्सिडेंट हो गया, इसलिए साफधान रहना और अपना खयाल रखना को दिया हाँ, मैं आपकी चिंता समझती हूँ पापा, मैं ध्यान रखूंगी, बाइ बाइ कहां जा रही हो ब्यूटिफुल, मुस्कुरा तो दो, अच्छा, तो तुम हमें भाव नहीं दे रहे हो हाँ अब इपनी भी अच्छी रही दिखती तुम ठीक तो हो अनिता, क्या बात है स्कूल के रास्ते में कुछ लड़कों ने मुझको सीटी मारी और बद्दी कॉमेंट्स किये ये सब एक हफ़ते से हो रहा है और मुझे समझ नहीं आ रहा है मैं क्या करूँ ये खौफ नाग है, क्या तुमने अपने माता-पिता को इसके बारे में बताया मुझे डर है कि वो कहीं मेरा स्कूल ना छुड़ा दे अनिता, मुझे लगता है तुमको हमारी क्लास्टीचर से बात करने जाहिए मुझे यकीन है, वो सरूर तुमारी मदद करेंगी माम, एक, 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 मा, घबराओ मत बच्चे, मैं यहाँ अकेली हूँ, इसलिए पीचे चग बताओ, दरो मत माम, एक हफ़ते से स्कूल के रास्ते में बड़ी उम्र के लड़कों का एक ग्रूप मुझे को देकर सीती मारता है और भद्धे कॉमेंट्स पास करता है मुझे इस बारे में ममी पपा से बात करने में डर लगता है मैम, मैं भी आपको कुछ बताना चाहता हूँ हानी रफ, बताओ न कुछ दिन पहले हमारी स्कूल बस के ड्राइवर ने मुझे जबरदस्ती अपने पास बठाया उसने मुझे छुआ जो कि मुझे ठीक नहीं लगा मैंने हरतने की कोशिश की लेकिन उसने अपने पकर धीली नहीं की वो बोला कि अगर मैंने किसी को ये बात बताई तो वो मुझे सजा देगा मैं बहुत डर गया था मुझे दुख है कि ऐसा हो रहा है ये मामला बहुत ही गंभीर है कल ही एक छात्र ने शिकायत करी कि खेल की पीरिट के दौरान एक बड़ी कक्षा की लड़के ने उसे मैदान में लात और घूसों से मारा बच्चों हिंसा शारिरिक, लैंगिक, अधवा मांसिक हो सकती है और स्कूल या उसके आसपास घटित हो सकती है हिंसा स्कूल में ऐसे स्थानों में हो सकती है जहां किसी का ध्यान न जाता हो जैसे कि खेल के मैदान, अलग थलग कमरे और खाली गलियारे में जागरुक रहना और मदद मांगना बहुत जरूरी है तुम दोनों बहुत बहादूर हो और मुझे खुशी है कि तुमने मुझे ये बात बताए हमें प्रधानाचारे से मदद मांगने चाहिए आ जाएए गुद मानिंग सर सर, मुझे आपसे बहुत जरूरी बात करनी है थोड़ी देर पहले हां? क्या? सर, आप तुमानते ही हैं कि हिंसा एक बच्चे के विकास को नुकसान पहुचाती है इसके कारण चुड़़़़ापन खराप शैक्षिक प्रदर्शन, स्कूल ना ना और समाथ से अलग्थरक रहने की प्रभ्यथी पहनब सकती है हमें कुछ करना चाहिए सर हम चात्रों, अध्यापकों, अभिभाबक, शिक्षा, समितियों और क्षेत्री नीताओं के सयोग से सुरक्षित शैक्षनिक माहल के लिए एक अभ्यान चला सकते है ये इस बात को सुनेशित करेगा कि जैसा अनिता और नीरफ के साथ हुआ पैसा फिर दोबारा ना हो ये बहुत अच्छा सुझा है गुड मॉर्निंग एव्रिवान आज मैं आप सब का ध्यान एक महत्वबून मुद्दे हिंसा पर आकर्शित करना चाहूंगा हिंसा का किसी भी बच्चे के मांसिक बशारीरिक स्वास्थ पर नकारात्मा कसर पड़ता है हिंसा सभी की भलाई और प्रदेख छात्र के संपून विकास को सुनिश्चित करने के हमारे विद्याले के मुख्यों देश में बाधक है बच्चों हिंसा और उपीडन से बचा तुम्हारा अधिकार है जब तक तुम्हारी आवाज सुनी नहीं जाती तब तक हिंसा के खिलाफ आवाज उठाते रहो अपने साथियों को सहयोग करो और उनकी आवाज उठाने में मदद करो रीना माम क्या आप भी कुछ कहना चाहेंगी बच्चों खिप्या जरी मद हम यहाँ आपकी मदद के लिए हैं हमने एक ड्रॉप बॉक्स लगाया है जिसमें आप हिंसा के माम लोग की सूचना दे सकते हैं आप बाल सुरक्षा इतु काम करने वाले चाहें लाइन नंबर 1098 पर भी कॉल कर सकते हैं हम आपकी शिकायद पर चान दीन करेंगे और जरूरी कारेवाही करेंगे धन्यवाद माद बचों अगर आपको कुछ भी बताना हो तो आप मेरे ओफिस भी आ सकते हैं सुरक्षा इतु करें